छतरपुर में पिछले 14 साल से पोलियों का एक भी केस सामने नहीं आया है। अमुमन पूरे भारत में पोलियों के मामले धिरे-धिरे निम्निसतर पर पहुंच चुके हैं। लेकिन लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। पोलियो मुक्त भारत बनाने के लिए पोलियो अभियान लगातार जारी है और 0-5 वर्ष तक के बच्चों को निरंतर पोलियो की दवा पिलाई जा रही है। एक बार फिर आने वाले तीन दिनों तक पोलियो की दवा पिलाने के लिए स्वास्त महकमात तैयारी में जुटा है। च्छतरपूर की ये तस्वीरें हैं जहां पोलियो मुक्त अभिहान के लिए स्वास्त बिभाग ने तैयारी की इस दोरान बताये गया कि च्छतरपूर में 27, 28 और 2 मार्ज को 3,3776 बच्चों को पोलियो की दवा पिलाई जाएगी इसके लिए च्छतरपूर में 278 बूत बनाये जा रहे हैं च्छतरपूर के CMHO डॉक्टर विजय पतहौरिया ने लोगों से अपील की है कि बेपने बच्चों को पोलियो की दवा आवश्य पिलाएं इस दोरान चिला अस्पताल में मीडिया एडवोकेसी का आयोजन भी किया गया और मीडिया से भी पोलियो मुक्त अभिहान के लिए लोगों से अपील करने की गुजारिश की गई चंदास से बुजार्स करते हैं कि अप लोगों पुछ पर आएं और आप पहले दिन ही बच्चे को अपने पूली दवाई पिला लें इसका पर्षेंटी से मोड़ दन नाइंटी पर्षेंट होना चाहिए हाला कि घरगार भी जायेंगे घरगार भी पिलाएंगे लेकिन हमारी आप सुनुस बिसे अगरहा नोध है कि बच्चों को बूत पिलाएं और दोई पिलाएंगे पल्स पोलियो अभियान दिनांक 27 फरवरी से 1 मार्ज तक चलाया जाना है जिसमें 0-5 साल तक के बच्चों को दोबून जिन्दिगी की पोलियों की दबा पिलाएंगे जाना है तो इसके जागरुकता अभियान हेतु आज ये रैली का आयोजन किया गया है और इस रैली में हमा हमारी शहरी आशाएं हैं और उन्होंने यही संदेश दिया है कि सभी माता पिता अपने 0-5 साल तक के बच्चों को दोबून पोलियों की दबा अवस्त पिलाएं और हमारा ये टार्गेट है कि जो 27 तारी को बूत पर पल्स पोलियों की दबा पिलाई जाना है उसमें पेरि प्रियास यह है कि सारे माता पिता 27 तारी को अपने बच्चों को बूत तक लेकर आएं लगवा कितनी लोगों को पिलाने का ये तीन लाग 37,000 बच्चों को ये दबा पिलाई जाना है